Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं छोटी लड़कियों के लिए र्पस बनाना बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। र्पस बनाने के लिए मैं ये कपड़ा ली हूँ और एक लाइनिंग का कपड़ा रहेगा, ये फोम है और उसमें फीती लगाने के लिए मैं ये मैक्रम का धागा ली हूँ। ये छोटा सा एक लेस ली हूँ और एक रनर है और ये जिप है। छोटी लड़कियों के लिए बना रही हूँ, इसीलिए मैं छोटा र्पस बनाऊंगी। तो फाइव बाई सिक्स का मैं इसमें से टू पीस कट कर लूंगी। टू पीस मैं इसमें से कट कर ली हूँ। अब सेम इसी नाप का हमको फोम और लाइनिंग वाला कपड़ा भी कट कर लेना है। यहाँ मैं तीनों पीस को कट कर ली हूँ। अब इसके बाद से हम इसको ऐसे रख के और इस पे सिलाई लगा लेंगे चारों साइड से। ऐसे रखेंगे और चारों साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों पीस को ऐसे ही रेडी कर लेना है।
इसके चारों साइड में सिलाई लगा ली हूँ। मैं क्विल्ट नहीं कर रही हूँ क्योंकि इसमें पहले से ही डिजाइन है, तो इसलिए मैं क्विल्ट नहीं की हूँ इसको, बस चारों साइड से सिलाई लगा ली हूँ। अब इसमें हम यहाँ जिप को अटैच करेंगे ऐसे रख के, और यहाँ जिप को अटैच करेंगे और दूसरे वाले में इस पार्ट को रखेंगे। यहाँ मैं जिप को अटैच करके उसमें रनर को डाल ली हूँ। अब हम यहाँ इस लेस को अटैच करेंगे ऐसे। यहाँ मैं लेस को भी अटैच कर ली हूँ। अब ये जो मैक्रम वाला धागा है इसको मैं टू पार्ट में कर ली हूँ अलग अलग। अब देखिए एक को हम लेंगे और एक को हम इस वाले पार्ट में ऐसे रखेंगे, ऐसे, एक इधर और एक इधर, और यहाँ सिलाई लगा लेंगे। और फिर दूसरे वाले पार्ट को हम लेंगे तो फिर इसको हम ऐसे रखेंगे ये दूसरे वाले पार्ट में, और फिर एक यहाँ रख के और ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों दोनों पार्ट में हम दोनों साइड पहले सिलाई लगा ले रहे हैं।
दोनों साइड में इसको अटैच कर ली हूँ। इसकी लंबाई मैं रखी हूँ 44 इंच। आप अपने हिसाब से थोड़ा सा छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अब इसको ऐसे अंदर इसको रख लेंगे और इसको ऐसे पलट के, और पलटने के बाद ये तीन साइड से हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, ये पर्स अब रेडी हो गया है ऐसे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।